हेलो स्टूडेंट, नमस्कार। आज की अपनी class है C++ जिसके अंतर्गत अपन एक प्रैक्टिकल प्रोग्राम देखेंगे। प्रैक्टिकल प्रोग्राम्स का जो अपना object है है ना, जिसका टाइटल है कि एक C प्रोग्राम लिखो, है ना, जिसमें रीड करो three integers numbers from keyboard and find largest number. मतलब तीन अपन इंटीजर नंबर लेके चलेंगे, तो तीन इंटीजर नंबर कोई भी अपने नंबर हो सकते हैं। फॉर एग्जांपल इस तरह से अपन कोई भी नंबर एक्सेप्ट करेंगे। अब इसमें से लार्जेस्ट वैल्यू फाइंड आउट करनी है अपन को, तो लार्जेस्ट जो नंबर होगा वो जैसे होता है ना कि 120। अब ये कैसे फाइंड आउट करेंगे ये देखना अपन को, और कंसेप्ट यूज करना है class के थ्रू। जब अपन लेके चलेंगे class के थ्रू करेंगे, अपन नॉर्मल वे में नहीं करेंगे, प्रोसीजर ओरिएंटेड वे में नहीं करेंगे, object ओरिएंटेड का कंसेप्ट लेके करेंगे। तो अब कैसे करें इस प्रोग्राम्स को कि अपने सामने है ना क्वेश्चंस में दे रखा कि तीन नंबर पढ़ने का कंसेप्ट है कि तीन नंबर पढ़ेंगे और फाइंड करेंगे लार्जेस्ट। तो अब ये कैसे कर पाएंगे class के थ्रू। तो तुम ये जानते हो कि class एक अपने आप में user define datatype होता है। तो अपन सबसे पहले है ना एक class डिफाइन करेंगे। तो मैं ना class डिफाइन करूँगा तो class का सिंटेक्स तुमको आना चाहिए कि अपन एक ऐसे class लेके चलेंगे। तो class का नाम मैंने लार्जेस्ट रख दूंगा, class का नाम कि ये ना जिससे प्रोग्राम से रिलेटेड जो भी वर्ड हो वो नाम रख दो। class का अपना एक एरिया होता है पूरा, class का बिगिन होगा, class का क्लोज होगा, ये ज़रूरी है, ये सब याद हो जाएगा। class का बिगिन हो गया है ना, तो बिगिन, बिगिन ब्रेस से करेंगे, और class का एक क्लोज होता है। याद रखते हुए चलो कि class कैसे लिखता हूँ मैं, तो ये class का क्लोज हो जाएगा। तो ये बिगिन आए और सेमी कोलन फॉलो करेंगे यहाँ पे, semi colon must be follow, semi colon आएगा, ज़रूरी है, या फॉलो करो, ठीक है, नहीं लगाओगे तो एरर आएगी। अब class में क्या होता है कि अपन यहाँ पे फ़िलहाल एक सिंगल class लेके काम करेंगे। तो यहाँ पे है ना दो class के एरिया होगा, एक तो आपका इस तरह का एक अलग ब्लॉकिंग होगी और एक आपका ना दूसरा एरिया होगा। तो class में यहाँ पे विजिबिलिटी लेवल्स के थ्रू दो एरिया बना देंगे। तो एक तो आपको यहाँ पे है ना प्राइवेट टाइप का एरिया रखना होगा, प्राइवेट टाइप का, और कोलोन के साथ फॉलो कर दो। तो ये प्राइवेट और पब्लिक है ना, ये क्या है, विजिबिलिटी लेबल्स है, ये आपको याद हो जाना चाहिए। तो ये कोलोन के साथ में जैसे कोई भी वैल्यू लिखता हूँ ना, कोई मुझे what is this है ना, ए वन, जैसे मैंने ऐसे कोलोन लगा दिया, तो ये जो ये जो आइडेंटिफायर है, है ना, ये आइडेंटिफायर है, ये दोनों यूजर वर्ड है, ये आइडेंटिफायर, आइडेंटिफायर, और इनके साथ में कोलोन को फॉलो किया हुआ है, यहाँ पे विदाउट स्पेस कोलोन फॉलो किया हुआ है, तो इस केस में ये है ना लेबल बन जाते हैं। याद रखने का पॉइंट है, इस केस में ये लेबल नेम हो जाएंगे। लेबल नेम को अपन को वेरिएबल में इनमें डिक्लेयर करने की ज़रूरत नहीं है, डायरेक्ट एनीवेयर प्रोग्राम में कहीं पे भी तुम लेबल बना सकते हो। तो लेबल कैसे बनेंगे, वैलिड वेरिएबल नेम और देन कोलोन फॉलो कर दो, तो ये आपका एक प्रॉपर एक टाइटल हो जाएगा, तो ये लेबल कहलाएंगे। फिर अपने पास ये क्या है कि तीन वर्ड होते हैं C प्लस प्लस में class के अंदर। तो एक तो ये प्राइवेट होता है, है ना, एक तो ये प्राइवेट होता है, एक तो ये प्राइवेट हो गया और एक पब्लिक हो गया, और एक वर्ड अपन और यूज करेंगे प्रोटेक्टेड, प्रोटेक्टेड, प्रोटेक्टेड मतलब तीन वर्ड का यूज करेंगे। तो ये तीनों वर्ड है ना, ये एक्सेस स्पेसिफायर कहलाएंगे। ये याद होना चाहिए कि इनका क्या नाम दिया, एक्सेस स्पेसिफायर। परीक्षा में आ जाए कि एक्सेस स्पेसिफायर कौन से कीवर्ड होते हैं, तो प्राइवेट, पब्लिक, प्रोटेक्टेड, है ना, तीन कीवर्ड एक्सेस स्पेसिफायर या एक्सेस मॉडिफायर होते हैं। ये, ये आपको नाम याद हो जाना चाहिए, एक्सेस मॉडिफायर। और ये अभी क्या है फिलहाल class के अंदर है ना, लेबल के साथ कोलोन के साथ डिफाइन है दोनों, दोनों एक्सेसिफायर पब्लिक और प्राइवेट कोलोन के साथ डिफाइन है। तो ये कोलोन के साथ डिफाइन है ना, तो ये विजिबिलिटी लेबल्स कहलाएंगे। यहाँ पे, यहाँ पे इस केस में इनका अपन ने नाम दे दिया विजिबिलिटी, विजिबिलिटी लेबल। इनको अपन, क्योंकि ये है ना लेबल है इस केस में, तो प्राइवेट और पब्लिक, प्राइवेट टाइप का लेबल लगा दिया तो प्राइवेट एरिया मेंशन हो गया, पब्लिक टाइप पब्लिक लिख के कोलोन लगा दिया तो ये पब्लिक एरिया हो गया। मतलब दो प्लेस हो गए class के अंदर, एक तो प्राइवेट हो गया, एक पब्लिक हो गया। तो प्राइवेट क्या होता है कि आउटर पब्लिक के लिए हिडन होता है, कोई भी आउटर यूजर प्राइवेट डेटा को एक्सेस नहीं कर पाएगा। जरूरी पॉइंट है याद रखने का। प्राइवेट जो डेटा या फंक्शंस होते हैं वो आउटर यूजर के लिए हिडन होते हैं, डायरेक्ट एक्सेसिंग नहीं हो पाएगी। प्राइवेट एरिया का जो डेटा या फंक्शंस है वो class के इनसाइड कोई से भी एरिया में मेथड होगा वो डायरेक्ट एक्सेस कर लेगा। तो अगर प्राइवेट डेटा को एक्सेस करना हो तो इनसाइड जो भी member function है class के अंदर, चाहे वो प्रोटेक्टेड एरिया में रखा हुआ हो, चाहे पब्लिक एरिया में रखा हुआ हो, चाहे आपका है ना प्राइवेट एरिया में रखा हुआ हो, तो कोई से भी एरिया का डेटा एक्सेस कर लेता है। ये याद रखने का पॉइंट होता है। तो पब्लिक में अपन एक फंक्शंस बनाएंगे जो प्राइवेट डेटा से सीधा है ना उसका कनेक्शन होगा कि वो सीधा ही प्राइवेट डेटा को एक्सेस कर लेगा। आउटसाइड का जो यूजर है वो डायरेक्ट प्राइवेट डेटा है ना class के बाहर यूज होता ही नहीं है। class के बाहर वो हिडन होता है, रेस्ट्रिक्टेड एरिया होता है। तो class के बाहर से कोई भी अगर अपन इंटरफेस करेंगे तो पब्लिक फंक्शंस के थ्रू करेंगे। तो class में एक ये इम्पोर्टेंट पॉइंट हो जाता है कि पब्लिक में कम से कम एक फंक्शंस आपको रखना ही होगा। अगर पब्लिक को अपन इग्नोर कर दे तो प्योर आपकी हिडन class हो जाएगी, उस केस में ये मीनिंगलेस हो जाएगा पूरा कोड। तो प्राइवेट जो अपन लेवल बनाएंगे तो एक एरिया मेंशन हो गया, पब्लिक लेवल बनाऊंगा तो पब्लिक मेंशन हो गया, है ना, पब्लिक एरिया बन जाएगा। तो यहाँ पे अपन डेटा को, यहाँ पे डेटा को और फंक्शंस को रख सकता हूँ मैं, यहाँ पे डेटा को और फंक्शंस को यहाँ मैं रख सकता हूँ, यहाँ पे भी डेटा को या फंक्शंस को मैं रख सकता हूँ। तो अभी अपन को है ना ये वाला कोड बनाना है पूरा, तो अपन डेटा पार्ट को तो यहाँ रखूँगा और डेटा को एक्सेस करूँगा तो मेथड है ना पब्लिक के अंदर रखूँगा, फिर पब्लिक में फंक्शंस के थ्रू पूरा लॉजिक लगा के और फिर फंक्शंस के थ्रू पूरी एक्सेसिंग देंगे अपन। फिर फाइनल अपन जब इसको रन करवाएंगे तो एक मेन यूनिट बॉटम लेवल पे लिखूँगा। तो C लैंग्वेज में तो क्या होता है कि मेन यूनिट जो होती है, मेन फंक्शंस, वो टॉप लेवल पे होता है। C प्लस प्लस में मेन यूनिट जो होती है वो बॉटम लेवल पे होती है। थोड़ा सा ध्यान देने का पॉइंट हो गया। तो अपन यहाँ पे क्या object ओरिएंटेड में एक class को डिजाइन करेंगे तो आपका एक डेटा क्रिएट होगा। कौन सा डेटा क्रिएट होगा? User define datatype. फिर user define datatype को as a primary data type की तरह काम में लेंगे, यानी कि जो class बनेगी अपनी लार्जेस्ट, तो लार्जेस्ट class के थ्रू अपन फिर ना object बनाएंगे। तो ये तो आपकी class बन जाएगी, एक डेटा क्रिएट होके user defined डेटा क्रिएट हो गया, जिसमें आपका डेटा भी रहेगा और फंक्शंस भी रहेंगे। और फिर अपन उस class से एक इंस्टेंस क्रिएट करेंगे या वेरिएबल्स क्रिएट करूँगा। फिर वेरिएबल्स जैसे ही क्रिएट होगा मेमोरी ऑक्यूपाई होगी और देन फिर अपन है ना member functions के थ्रू, object के थ्रू डेटा को एक्सेस करेंगे और फिर अपन है ना रिजल्ट्स को वेरीफाई करेंगे। तो ये एक्टिविटीज अपन कैसे लिखे, तो थोड़ा सा इसको अपन है ना प्रैक्टिकली देख ले पूरा प्रोग्राम्स बना के। तो ये कंसेप्ट class का लेके चलना है। तो अपन ये आपको थोड़ा सा माइंड में class कैसे बनाऊँ और फंक्शंस कैसे लिखूँ, तो लॉजिक ये तो अपन है ना सी, C लैंग्वेज में प्रोग्रामिंग में सीख चुके हैं। अब अपन को इसको class में डिजाइन करना है इसको, तो ये डिजाइन कैसे करें है ना वो देखना अपन को। तो अब अपन C लैंग्वेज पे आ जाते हैं। तो ये डेस्कटॉप पे टर्बो C प्लस प्लस का कंपाइलर मैं यूज करूँगा।
आप चाहो तो देव सी प्लस प्लस में कर सकते हो, कोड ब्लॉक्स में कर सकते हो, अदर कंपाइलर की भी हेल्प ले सकते हो। कोड सब में है ना एक सिमेट्रिक रहेगा, सिमिलरिटी रहेगी। कोड में जो मैं यहाँ लिखूंगा वो ही आपका देव सी प्लस प्लस में लिखोगे, वो ही आप अदर कंपाइलर में लिखोगे। खाली कंपाइलेशन का है ना एक आई अपन जो प्लेटफॉर्म यूज करते हैं वो चेंज हो सकता है। तो अभी मैं turbo C plus plus compiler की हेल्प लूँगा। तो मैंने एक, मेरा एक कंपाइलर ओपन हो गया, फाइल हो गई मेरी, है ना। फिर ये आपका टर्बो सी प्लस प्लस की स्क्रीन खुल गई, एफ फाइव से फुल स्क्रीन हो जाएगा, ये फुल स्क्रीन हो गया। अब अपन को है ना क्या करना है, टाइटल आपको पता है। तो सबसे पहले तो अपन हेडिंग देना चाहिए, कोई भी प्रोग्राम लिखो हेडिंग आएगा, सिंगल लाइन कमेंट्स लिखते हैं, लाइन के बिगिनिंग पे डबल स्लैश लगा दो, तो ये comment section non executive part होता है। तो अपन क्या क्या करेंगे, रीड करेंगे, read three integer number, read three integer number, finds largest and find largest value. ये अपना है ना टाइटल रहेगा प्रोग्राम का, Find Largest Number. बिगिनिंग पे लगाएंगे, क्लोजिंग पे नहीं लगाएंगे, नॉन एग्जीक्यूटिव पार्ट हो गया, टाइटल हो गया प्रोग्राम्स का। फिर अपन लाइब्रेरी फाइल से जुड़ेंगे, तो hash include I N C L U D E है ना, ये इसका क्या नाम है, सबको नाम याद हो जाना चाहिए। ये प्री प्रोसेसर है या कंपाइलर डायरेक्टिव स्टेटमेंट है। क्या करता है, लाइब्रेरी से कनेक्टिविटी प्रोवाइड करवाएगा, कंपाइलर को इंस्ट्रक्ट करेगा कि किस लाइब्रेरी से जुड़े, किस लाइब्रेरी से लिंक करवाए फाइल इसका कंपाइलर को। तो अपन को लाइब्रेरी चाहिए होगी I O S T R E A M stream dot H. ये अपनी एक हेडर फाइल है जो अपन इस यहाँ पे है ना कनेक्ट करेंगे यहाँ पे। और दूसरी हेडर फाइल अपनी होगी conio dot H, conio dot H. अब ये हेडर फाइल की जो इम्पोर्टेंस है ना कि अपन इनपुट और आउटपुट का काम करेंगे, तो I O stream dot H से object है ना रन होंगे, आई, आई स्ट्रीम और ओ स्ट्रीम। तो आई का मतलब इनपुट स्ट्रीम और एक आउटपुट स्ट्रीम, तो दोनों काम करना अपन को इनपुट और आउटपुट। तो I O stream dot H, जिसमें दो object डिफाइन अपने, एक तो सी इन एक C out. C in output streams है, सी आउट आपका है ना, सी आउट, सी इन तो इनपुट हो गया और सी आउट आपका आउटपुट हो गया। तो ये याद होना चाहिए आपको। उसके लिए अपन ने I O stream dot H use करते हैं अपन। यहाँ clear screen get C H function की हेल्प लेते हैं तो कोनियो डॉट एच आएगा। फिर अपन है ना यहाँ वर्ड मेन नहीं लिखेंगे, अपन class लिखेंगे सीधा ही। तो class का एक नाम दे दूंगा लार्जेस्ट, है ना, जिससे भी रिलेटेड जो भी क्वेश्चन है वहाँ टाइटल देख लो, क्या नाम सूटेबल रहेगा वही नाम रख दो आप। ये class का बिगिन होता है, class का क्लोज होता है। class में प्राइवेट होता है, ये याद हो जाएगा। class में एक एरिया आपका ना पब्लिक हो जाएगा। पब्लिक तो एक एरिया तो कम से कम है ना, आपको एक फंक्शन तो पब्लिक बनाना ही पड़ेगा। प्राइवेट में क्या रखें, पब्लिक में क्या रखें, तो सिंपल सा अपन जो रिकमेंड करके चलते हैं हाँ, कि जितना भी आप डेटा पार्ट यूज करते हो वो प्राइवेट में लेके चलो, और जितने भी है ना फंक्शंस जो बाहर से इंटरफेस करना चाहेंगे वो आप पब्लिक सेक्शन में रखो। तो अपन को है ना यहाँ पे डेटा पार्ट बनाना है, तो ये आपका एक डेटा हो गया, ये आपका दूसरा डेटा हो जाएगा, है ना। ये सेपरेट लाइन में लिखते हैं वैसे तो, आप चाहो तो एक एक लाइन में भी लिख सकते हो, बाकी सेपरेट में रिकमेंड करेंगे अपन। ये अपना है ना एक रिजल्ट हो जाएगा। रिजल्ट्स डायरेक्ट अपन है ना फंक्शंस में कॉल कर लेंगे अपन, डायरेक्ट फंक्शंस रिटर्न करेगा। तो ये तीन डेटा लेके काम करूँगा, तीन में से एक लार्जेस्ट वैल्यू फाइंड आउट करेंगे अपन। तो सबसे पहले तो ये इन डेटा को पढ़ो, है ना। तो पढ़ने के लिए एक फंक्शन बनाना होगा अपन को। तो मैंने एक फंक्शन बनाया वॉइड रीड, ये पब्लिक सेक्शन में है, object के थ्रू मैं इसको एक्सेस करूँगा, ठीक है ना। एक मैं कहूँगा कि एक इंटीजर फंक्शन बनाओ, तो इंटीजर फंक्शन का एक नाम दे दो लार्ज, और ये कोई भी डेटा एक्सेप्ट नहीं करेगा, डायरेक्ट class का डेटा को एक्सेस कर लेगा। क्यों करेगा? class के इनसाइड है। तो क्या रूल हुआ, class के इनसाइड जो भी member functions है वो कोई से भी डेटा को एक्सेस कर लेगा, चाहे वो प्राइवेट में हो, चाहे पब्लिक में हो, चाहे प्रोटेक्टेड में हो। Inside member functions direct class का डेटा एक्सेस करता है। ये पॉइंट आपको याद हो जाना चाहिए। तो अपन को यहाँ ब्रैकेट के अंदर कोई पैरामीटर लेने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि लार्जेस्ट class के अंदर है डिफाइन, तो ये class का member functions कहलाएगा। तो ये सीधा ही class का कोई सा भी एरिया का डेटा एक्सेस कर लेगा। तो अपन को यहाँ ना पैरामीटर देने की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है फ़िलहाल अभी। फिर अपन जब ये डेटा ती, ये तीन डेटा को जब एक्सेस करेगा तो एक रिजल्ट का ये डिटरमाइन करेगा, सिंगल एक इंटीजर वैल्यू उसमें से फाइंड आउट करेगा। तो इसका जो रिटर्न का टाइप होगा वो इंटीजर होगा, क्योंकि लार्जेस्ट में एक रिजल्ट आएगा, कॉमन ये अपना वो है, इम्पोर्टेंट पॉइंट हो गया। तो अपन इसका रिटर्न का टाइप इंटीजर रखा। वॉइड में क्या होता है कि सीधा ही पढ़ रहा है, तो कोई न तो रिटर्न करेंगे न कोई डेटा इसमें आर्ग्यूमेंट देंगे। एक फंक्शंस बनाएंगे जो सीधा ही एबीसी को रीड कर ले। तो अपना है ना एक तो ये फंक्शन बन जाएगा इंट लार्ज के नाम से, और एक अपन डिस्प्ले कराना चाहेंगे तो एक मैंने कह दिया कि वॉइड डिस्प्ले, डिस्प्ले।
तो अपन ये तीन फंक्शंस लेके इस पूरे कोड को है ना पूरा यूज करेंगे अपन। तो अभी क्या हुआ कि डेटा पार्ट हो गया प्राइवेट, तो ये तो class के member function, मेंबर डेटा है, इसको तो अपन बोलेंगे member data of class, member data. तो एक क्वेश्चन बन जाता है what is member data, तो class के जो इनसाइड डेटा है वो मेंबर डेटा कहलाएगा। और what is member functions, तो class inside functions is called member functions. तो class है ना डेटा से और member function से बनती है, ये आपको याद हो जाना चाहिए। class किससे बनती है? डेटा से, और member functions का पूरा अपन एक साथ पुट करते हैं और एक class बनाते हैं। तो ये आपके है ना एक class बन गई। अभी member functions को अपन ने डिफाइन नहीं किया, एक डिक्लेरेशन कर रखा अपन ने। तो member function declaration is prototype, ये सब है ना प्रोटोटाइप डिक्लेरेशन है। Functions, functions prototype, prototype declaration. Functions को यूज करने से पहले पूरा अगर उसका डिस्क्रिप्शन दे देंगे कंपाइलर में, पूरा हेडिंग डिफाइन कर देंगे तो प्रोटोटाइप है। तो प्रोटोटाइप में क्या आता है, फंक्शंस का नाम है, रिटर्न का टाइप है, आर्ग्यूमेंट की लिस्ट है, ईच आर्ग्यूमेंट की लिस्ट का डेटा टाइप है। तो चार इंफॉर्मेशंस है जो प्रोटोटाइप डिस्क्राइब करेगा। एक तरह से कंपाइलर में ये डिक्लेरेशन होता है, वो प्रोटोटाइप कहलाएगा फंक्शंस का। तो फंक्शंस का डिक्लेरेशन में सब कुछ आ गया, चार इन्फॉर्मेशंस आ गई, पूरा डिस्क्रिप्शन हो गया, एक तरह से एक सिंगल लाइन में हो जाता है। तो ये प्रोटोटाइप कहलाएगा। अब अपन ने ना ये फंक्शंस लिख तो दिए, अब इनकी डेफिनेशन लिखो। अब डेफिनेशन अपन कैसे लिखें, तो डेफिनेशन जब लिखूंगा सबसे पहले तो देखो इनके नाम क्या क्या है। तो तुम देख रहे हो ना यहाँ पे एक फंक्शंस तो हो गया रीड, दूसरा हो गया लार्ज, तीसरा हो गया डिस्प्ले। फिर मैं तुमसे कहूँ कि class का क्या नाम रखते हो, तो class का नाम मैंने रखा लार्जेस्ट। तो ये कौन सी class के फंक्शंस है, लार्जेस्ट के। ध्यान देने का पॉइंट है कि रीड किस class का है, लार्जेस्ट का है ना। लार्ज फंक्शंस किस class का है, लार्जेस्ट का। डिस्प्ले फंक्शंस किस class का है, लार्जेस्ट का। यानी इनका एक्सेसिबिलिटी किस तरह की है, पब्लिक टाइप की। डेटा की एक्सेसिबिलिटी किस तरह की है, प्राइवेट टाइप की। प्राइवेट का क्या मतलब हुआ, <clears throat> आउटसाइड है ना एक्सेस नहीं होता, class के बाहर डायरेक्ट एक्सेसिंग नहीं होगी। और रीड लार्ज डिस्प्ले ये आउटसाइड है ना यूजर इनको एक्सेस कर पाएगा। अब क्या लिखें, अब कैसे लिखते हैं, तो ये क्वेश्चन अपने आप में बन गया, how to define class member functions. तो there are two methods, there are two methods to define class member functions. एक तो हो गया आपका इनसाइड द class, जब डिक्लेरेशन करेंगे फंक्शंस का वहीं पे डेफिनेशन को पुट कर देंगे इनसाइड।
तो कब करेंगे, जब अगर फंक्शंस की कोडिंग स्मॉल साइज में है तो देन अपन उसको है ना इनसाइड में कोड लिख सकता हूँ उसका। और जब फंक्शंस थोड़ा सा लार्ज हो जाता है, लूप स्टेटमेंट आ जाते हैं, तो उसको फिर अपन है ना आउटसाइड ही डिफाइन करेंगे, ये रिकमेंड करेंगे अपन। तो अब हम कैसे करते हैं, तो functions define outside the class, functions define, functions define outside the class. जरूर ये पॉइंट याद होना आपको कैसे करते हैं। अब सिंटेक्स देखो, फंक्शंस कौन सा करूँ, सबसे पहले रीड फंक्शंस आ रहा है मेरे पास, तो फंक्शंस का रिटर्न का टाइप सबसे पहले आएगा, याद ध्यान देने का पॉइंट है। फिर किस class का फंक्शंस है, लार्जेस्ट का, ये लार्जेस्ट का आ गया, ये लार्जेस्ट class का नाम लिख दिया मैंने, है ना। अब ये रीड है ना, किसका स्कोप हुआ, लार्जेस्ट का, तो इसको डिफाइन करने के लिए स्कोप देना पड़ेगा। तो ये जो फॉर, फॉर ये डबल कोलन का जो सिंबल्स है, इसका एक नया नाम हो गया स्कोप रिजोल्यूशन ऑपरेटर। नया ऑपरेटर इंट्रोड्यूस हुआ है, इम्पोर्टेंट ऑपरेटर है। अभी याद कर लो कि जो ये चार बिंदु होते हैं या डबल टाइम्स कोलोन होता है विदाउट स्पेसिंग, तो ये एक नया ऑपरेटर इंट्रोड्यूस हुआ है C प्लस प्लस का, स्कोप रिजोल्यूशन ऑपरेटर। तो ये क्या काम कर रहा है अभी केस, इस केस में class के जो member functions है उसको आउटसाइड डिफाइन कर रहा है। अब कौन सा फंक्शंस आ रहा है, सबसे पहले अपने पास रीड आ रहा है, तो अपन है ना रीड को डिफाइन करेंगे। फंक्शंस को जब तुम डिफाइन करते हो, डेफिनेशन लिखते हो, तो जो फर्स्ट लाइन जो हेडर लाइन होती है कभी भी सेमी कोलन नहीं आता, तो अपन को यहाँ पे है ना कभी भी सेमी कोलन नहीं लगाएंगे, यहाँ पे सेमी कोलन लगा दोगे तो एरर आएगी। तो ये अपना एक रीड फंक्शंस हो जाएगा, है ना। एक अपना दूसरा फंक्शन कौन सा हो जाएगा, एक अपना ये इंटीजर फंक्शन हो जाएगा, है ना, एक अपना इंटीजर हो जाएगा। इसकी कॉपी कर लेता हूँ मैं ना, ये इंटीजर फंक्शन एक इसको बना देंगे अपन और एक फंक्शन अपना और लेंगे। तो अपन है ना ये सबसे पहले तो रीड हो गया लार्जेस्ट का, लार्जेस्ट का यहाँ पे इंटीजर टाइप का डेटा ये रिटर्न करेगा, तो इंटीजर। अब नाम देखो क्या नाम आ रहा है दूसरा फंक्शन का, लार्ज आ रहा है, तो यहाँ पे लार्ज ये लिख दिया, ठीक है ना। और तीसरा फंक्शन कौन सा आ रहा है, यहाँ पे तुम्हारा आ रहा है वॉइड लार्जेस्ट, रीड की जगह display, P L A Y display, ठीक है ना। अब अपन को यहाँ एक लॉजिक लगाना। अब रीड क्या क्या करेंगे, एक तो ए बी सी, एक तो होता है कि तीन वेरिएबल एक साथ पढ़ ले और एक होता है कि सेपरेट लाइन में पढ़े। तो अपन है ना जैसे आप चाहो वैसे ही कर सकते हो। जैसे सी आउट, तो जैसे मैंने लिखा कोटेशन में enter A, enter the value of A, separate line में पढ़ रहा हूँ मैं फिलहाल, ठीक है ना। वैल्यू ऑफ ए, ए की वैल्यू दे दो, इसी के आगे वैल्यू ले लें, सेमी कोलन लगा दिया मैंने, तो यहाँ पे मैंने है ना सी इन लिख दिया, यहाँ पे सी इन ग्रेटर देन का सिंबल्स आएगा तो यहाँ पे ए एक वेरिएबल आ जाएगा। फिर ऐसे है ना दूसरा पढ़ लो, enter the value of B, enter the value of B, यहाँ पे बी चेंज कर दो, ठीक है ना, यहाँ पे बी को रीड कर लो, ये बी हो जाएगा। तो गेट फ्रॉम और पुट टू, यहाँ पे ये आपका गेट फ्रॉम ऑपरेटर है, ये जो लेस देन लेस देन है पुट टू ऑपरेटर है, एक्सट्रैक्ट और इंसर्ट, इंसर्शन। फिर तीसरा डेटा और पढ़ो, तो enter the value of B की जगह यहाँ सी कर दो, फिर यहाँ पे अपन ने है ना यहाँ सी ले लिया, तो यानी कि सेपरेट लाइन में मैंने तीन वेरिएबल विद मैसेज के साथ रीड कर लिया, तो ये रीडिंग का ही काम करेगा ये फंक्शन। एक ब्लॉक हो गया अपने आप में इंडिपेंडेंट, तो ये इंडिपेंडेंट ब्लॉक है ना, ये फंक्शंस बन गया। अब इसका पूरा कोड का नाम है रीड। इस टाइम रीड मेंबर है class का, इस लार्जेस्ट class का मेंबर है, तो रीड को डायरेक्ट अपन ऐसे है ना एक्सेसिंग नहीं देंगे, object के थ्रू एक्सेसिंग देंगे। अब तुम चाहो तो इन तीनों लाइनों को enter the value of A B C, फिर सी इन में A double greater than A, फिर double greater than B, double greater than C, एक लाइन में पढ़ सकते हो। अब लार्जेस्ट कैसे निकालें, ठीक है ना। अब यहाँ अपन को लॉजिक लगाना है। अब लॉजिक लगाना चाहो तुम इफ़ के थ्रू कर सकते हो। तुम्हें थोड़ा सा माइंड है कि अपन ने एक ऑपरेटर पढ़ रखा है कंडीशनल ऑपरेटर, तो कंडीशनल ऑपरेटर कौन सा होता है, ये होता है अपने पास, तो अपन चाहे तो इससे भी कर सकते हैं। तो इसमें ये कौन सा ऑपरेटर है, टेनरी है, तो ये तीन आर्ग्यूमेंट लेके काम करेगा, तीन है ना ऑपरेंट्स लेके काम करेगा। तो तीन ऑपरेंट्स कौन सा होता है, एक तो इसके क्वेश्चन से पहले हो गया, एक क्वेश्चन के जस्ट बाद हो गया, एक कोलोन के जस्ट बाद हो गया। तो कोलोन क्या करता है, ट्रू फॉल्स को सेपरेट करता है। क्वेश्चंस क्या करता है, कंडीशंस को टेस्ट करता है। तो अपने पास है ना तीन नंबर कौन कौन से हैं, तो ए और बी है। सबसे पहले ए और, ए और बी को ले लो, तो ये कंडीशंस हो गई। अब ये कंडीशन सही हो जाती है तो या तो अपने पास है ना ए आएगा या अपने पास बी आएगा। अगर सही हो गया तो ए आ जाएगा, गलत हो गया तो बी आ जाएगा, है ना। ये एक, एक कंडीशन टेस्ट हो रही है दो नंबर को लेके ग्रेटर देन की। तो अगर ए ग्रेटर बी हुआ तो ए, अदरवाइज बी हुआ, है ना। फिर अपन यहाँ पे चेक करें, यहाँ पे, यहाँ पे अपने पास है ना, फिर इस सी से कंपैरिजन करेगा, अगर ये सही हो गया फिर ये कंडीशन बन गई तो ए आ जाएगा, अदरवाइज सी आ जाएगा। और अगर बी लेके चलूँगा तो फिर इसको सी से फिर मैचिंग करूँगा मैं, ग्रेटर देन सी, अगर ये सही हो गया तो यहाँ पे ए आ जाएगा, अदरवाइज नहीं यहाँ पे बी आ जाएगा, क्योंकि बी और सी के बीच में कंपेरिजन है, अदरवाइज सी आ जाएगा। अब जो भी नंबर अपन यहाँ सेलेक्ट करेंगे वो एक अपन है ना यहाँ पे इसमें डाल देता हूँ मैं इंटीजर एल में, एल में असाइन कर दूंगा कि ये एक रिजल्ट को लेके आएगा, तो अपन है ना एल में रिजल्ट्स को यहाँ पे यूज कर लेंगे, ये आपको आना चाहिए।
तो अपना यहाँ से एल कैलकुलेट हो जाएगा और फिर अपन यहाँ पे प्रिंट करा देंगे यहाँ पे रिजल्ट को। इस डिस्प्ले में सी आउट में अगर तुम चाहोगे तीनों वैल्यू प्रिंट करा दो तो तीनों वैल्यू को प्रिंट कराने के लिए मैं चाहूँ तो एक लाइन में भी कर सकता हूँ, जैसे ए इक्वल है ना, फिर यहाँ पे मैंने कोटेशन बंद कर दिया, ए की वैल्यू प्रिंट करवा दी। फिर मान लो कि अपन ने टेप का यूज कर लिया या टेप का यूज कर लिया, बैक स्लैश टी सिंगल कोट्स में डबल कोट्स में डाल दो इसको, बैक स्लैश टी को भी डबल कोट्स में डाल सकते हैं अपन, जैसे बैक स्लैश एन होता है ना तो वो भी मैं लिख सकता हूँ। फिर अपन बी की वैल्यू प्रिंट कराएंगे तो फिर ये ऑपरेटर लगाओ पुट टू, फिर यहाँ पे कोटेशन में बी इक्वल लिखो, फिर बी की वैल्यू यहाँ पे आ जाएगी इसके आगे, फिर यहाँ कोटेशन बंद करो, फिर बी वेरिएबल को प्रिंट कराओ, ठीक है ना। फिर अपन को टेप का यूज करते हुए फिर टेप का यूज कर लो, टेप से क्या होता है कि गैप हो जाएगा प्रॉपर, एक लाइन में तीनों वैल्यू आ जाएगी। फिर है ना यहाँ पे सी की वैल्यू को प्रिंट करा दो कि सी इक्वल, सी इक्वल है ना, सी इक्वल को अपन प्रिंट करके और फिर इसको कॉल करेंगे अपन लार्जेस्ट फंक्शंस में, इसको फिर लार्जेस्ट फंक्शन में अपन कॉल करेंगे। तो यहाँ पे है ना सी को प्रिंट करा देंगे, यहाँ पे सी को मैंने प्रिंट करा दिया। फिर अपन लाइन चेंज करना चाहूँगा तो लाइन चेंज करने के लिए ई एन डी एल है, ये नया है ना मैनिपुलेटर कहलाता है, लाइन चेंज करने के लिए अपन यूज करेंगे। तो ये अपना है ना एक तो ए बी सी प्रिंट हो गया। अब तुम चाहोगे रिजल्ट भी तो प्रिंट कराओ, फिर अपन सी आउट लिखेंगे, सी आउट में अब लार्जेस्ट नंबर आएगा तो L A R G E S T largest equal, फिर अपन यहाँ पे फंक्शंस को कॉल कर लेंगे। अब लार्जेस्ट नंबर कैसे आएगा, कहाँ से आएगा, तो अपन एक फंक्शंस बना रखा लार्ज, तो लार्ज फंक्शन है ना अपने आप कैलकुलेट करके एक रिजल्ट को या प्रिंटिंग में डाल देगा। तो L A R G E large या डायरेक्ट मैंने कॉल कर लिया, कॉल करके मैंने लाइन चेंज कर दी यहाँ पे एंडल, यहाँ पे एंडल। तो ये मेरा ना एक पूरा कोड डिस्प्ले का हो चुका, ये मेरा कोड डिस्प्ले का हो चुका। तो मैंने इस फंक्शन को कैसे रिलेट किया, सबसे पहले मैं रीड करूँगा तो इंडिपेंडेंट फंक्शंस हो गया, फिर मैं है ना लार्जेस्ट को यूज करूँगा तो लार्जेस्ट के अंदर ये जो लार्ज, लार्ज फंक्शंस है ये इसका लिंक हो गया, इस डायरेक्ट कॉल होके डिस्प्ले में रिजल्ट को ले लेगा। तो ये नेस्टेड कॉलिंग भी हो गई यहाँ पे अपने आप में। और फिर अपन है ना अब इसको रन करना चाहेंगे तो वॉइड मेन फंक्शन को सबसे बॉटम पे लिखते हैं अपन। अब रन करने के लिए ज़रूरी है कि ये मेन तो लिखना ही पड़ेगा, ये कंपलसरी हो गया आपका। अब तुम देखो अब डेटा टाइप है कि मेन में क्या करूं, अब class का नाम क्या लिखा था देखो, लार्जेस्ट, ठीक है ना। अब एक object बनाऊंगा तो ओबीजे एक object बना लिया मैंने, तो OBJ is the class object, OBJ is the largest class object. Object नहीं बनाएंगे, वेरिएबल नहीं बनाएंगे तो मेमोरी यूज नहीं होगी, डेटा ये पूरा है ना पूरा प्रॉपर वे में अगर यूज करना हो तो object बना के ही यूज करेंगे। तो ये पूरा मेमोरी ऑक्यूपाई करेगा, जगह स्पेसिफाई होगी और फिर अपन इसको ना object के थ्रू कॉलिंग देंगे। फिर यह मैंने क्लियर स्क्रीन, क्लियर स्क्रीन हो गया। फिर ओबीजे डॉट ये रीड का कॉल कर लिया, रीड से कनेक्ट हो गया मैं, है ना। फिर ओबीजे डॉट डिस्प्ले, ये मेरा डिस्प्ले कॉल हो गया, ये गेट सी एच और ये मेरा फाइनल क्लोज हो गया, है ना। एफ टू से मैं सेव कर लूँगा, लार्जेस्ट नाम दे दिया मैंने, है ना। रन करा दूंगा, कंट्रोल एफ नाइन। अभी एरर आ रही है, अब देखो क्या एरर आ रही है, function should return a value. तो यहाँ पे अपन ने ना रिटर्न नहीं किया, यहाँ पे एक अपन को है ना कॉलिंग जहाँ करेंगे वहाँ रिटर्न चाहिए। तो यहाँ पे इंटीजर एल है ना अपना ये, तो इस एल को रिटर्न कराओ, क्योंकि एल में रिजल्ट तो कैलकुलेट हो गया। अब ये कॉलिंग हो रही है तो ये रिटर्न देगा डिस्प्ले में, डिस्प्ले में इसका लिंक दे रखा मैंने, तो ये एल डिस्प्ले में रिटर्न देगा। तो ये आपका अभी भी एरर आ रही है, ये मल्टीपल है ना, ये ब्रेसेस यहाँ पे लगा रखे अपन ने, तो इन सबको हटा दो, एफ टू से अगेन सेव कर लो, फिर कंट्रोल एफ नाइन करो। अब वैल्यू मैंने मान लो कि ट्वेंटी ये दे दी, two three four, second value ये दे दी, है ना, थर्ड वैल्यू मान लो ये दे दी। तो अब तुम देखोगे लार्जेस्ट ए, ए की वैल्यू टू थ्री फोर हो गई, बी की वैल्यू फाइव सिक्स सेवन हो गई, सी की वैल्यू थर्टी टू हो गई और लार्जेस्ट वैल्यू फाइव सिक्स सेवन हो गई। तो अब यहाँ सी प्रिंट नहीं हो रहा, तो अपन यहाँ सी को है ना प्रिंट करवा देंगे यहाँ पे। तो सी को मैं यहाँ लिखूँगा, यहाँ प्रिंटिंग अपनी ये चल रही है सी, तो यहाँ पर है ना कोटेशन में सी की, सी का मैसेज भी लिख दो कि सी इक्वल, है ना, सी इक्वल, फिर यहाँ पे कोटेशन को बंद करके सी यहाँ प्रिंट करा दो। और अगर अपन को और भी लाइन या ब्लैंक लाइन जनरेट करनी है रिजल्ट में, तो सी आउट करके ब्लैंक लाइन भी आप देना चाहो दे सकते हो। ई एन डी एल है ना एंड लाइन, तो एंडल एक मैनिपुलेटर है, लाइन चेंज करेगा। अब अपन इसको एक्यूरेट देखें आंसर। अब ए की वैल्यू मान लो मैंने थर्टी फोर दी, बी की वैल्यू टू दे दी, सी की वैल्यू है ना ये दे दी, तो लार्जेस्ट वैल्यू आपकी होगी लार्जेस्ट, तो सेवन सिक्स फाइव। तो इसका मतलब पूरा ओके है, प्रोग्राम प्रॉपर रन हो रहा है। तो आपका ये पूरा कोड बन गया।
है ना। ये पूरा कोड बन गया। तो इसको आप नोट डाउन करना चाहो कर सकते हो। तो अपन ने किया कुछ नहीं है, जैसे सी में स्टाइल है थोड़ी बहुत स्टाइल चेंज किया। तो ये तो आपका कमेंट सेक्शन हो गया, सिंगल लाइन कमेंट्स है। ये आपका लिंकिंग सेक्शन हो गया, लाइब्रेरी से कनेक्टिविटी है, और ये ज़रूरी हो गया, ये स्ट्रक्चर का इम्प्रूवमेंट है। तो अपन स्ट्रक्चर की जगह class ले लेते हैं, और फिर ये यहाँ डेटा मेंबर अपन ने, ये पूरे मेंबर डेटा मेंबर हो गए, ये फंक्शंस हो गए, तो दोनों का कलेक्शन class हो जाती है। फिर डेटा मेंबर को अपन प्राइवेट एक्सेस एक्सेसिंग देंगे और पब्लिक में अपन फंक्शंस को रखेंगे। तो ये कोलोन के साथ डिफाइन करेंगे तो ये विजिबिलिटी लेबल्स बोलेंगे इनको। तो ये प्राइवेट एरिया डिफाइन हो रहा है, ये पब्लिक एरिया डिफाइन हो रहा है। तो ये अपने आप में एक्सेस स्पेसिफायर भी है, प्राइवेट पब्लिक प्रोटेक्टेड। फिर अपन है ना इन फंक्शंस को जब बाहर आउटसाइड डिफाइन करेंगे तो ये सबसे पहले रिटर्न का टाइप ये आएगा, फिर class का नाम आएगा, है ना, फिर फंक्शंस का नाम आएगा। तो अपन ने है ना इसको फॉलो करते हुए ये अपन ने पूरी टाइटलिंग कर दी यहाँ पे। ये रिटर्न का टाइप है, class किस class का फंक्शंस है, स्कोप रेजोल्यूशन ऑपरेटर, फिर रीड, स्कोप लाइन नहीं लगाओगे तो एरर आएगी। फिर ये पूरा कोडिंग हो गई ये वाली, है ना। अब काम क्या करेंगे, तो अभी तो ये रीड तो इनपुट का ही काम करेगा, वेरिएबल्स की वैल्यू को रीड करेगा। रीड करने के लिए सी इन और सी आउट दोनों ही object है। कोई पूछे what do you mean by C in C out, तो both are object. So C in क्या है, इनपुट स्ट्रीम है, और सी आउट क्या आउटपुट स्ट्रीम है। और ये लार्जेस्ट अपने इंटीजर टाइप का रिटर्न लेंगे इससे, तो ये क्या करेगा, रिजल्ट बनाएगा। तो कौन से ऑपरेटर की हेल्प कर रहा है, ये कंडीशनल ऑपरेटर के थ्रू। तो कंडीशनल ऑपरेटर को टेरनरी ऑपरेटर भी बोलते हैं अपन। तो ये क्या करेगा, कंडीशन चेक करेगा। अब ये यहाँ पे है ना, ये नेस्टेड हो गया कि अंदर आ गया, सही होने पर ए को लेके सी से मैच कर रहा है, फिर कंडीशन हो गई, और गलत होने पर बी को लेके सी से मैच करता है, सही हो गया तो बी अदरवाइज सी। तो जो भी ये सेलेक्ट करेगा ना रिजल्ट, एल में असाइन कर देगा अपने आप। फिर एल को अपन ना रिटर्न करेंगे, जहाँ कॉलिंग करेंगे इस, इस लार्ज को जहाँ पे भी तुम कॉल करोगे तो ये वैल्यू है ना वहाँ चली जाएगी अपने आप। तो ये डिस्प्ले में है ना अपन ने कॉल किया हुआ है, तो डिस्प्ले में देखोगे ए की वैल्यू ए मैसेज हो गया, ए की वैल्यू प्रिंट करेगा, फिर टेप दे देगा, फिर बी की वैल्यू मैसेज हो गया, फिर बी की वैल्यू प्रिंट करेगा, फिर टेप का यूज करेगा, फिर सी, ये डबल कोट्स में लगा रहा हूँ ये मैसेज है, फिर ये सी का वेरिएबल प्रिंट करेगा, फिर एंडल लाइन चेंज करेगा, लाइन चेंज करके फिर ये लार्जेस्ट यहाँ कॉलिंग हो रही है, ये तो ये कॉलिंग हो रही है ना यहाँ पे, तो ये सीधा ही इससे कनेक्ट है, इससे कनेक्ट है, और ये रिजल्ट रिटर्न होके, और रिटर्न होता है ना कि जाओ इसमें आने के बाद में ये वापस यहाँ आएगा, तो वैल्यू लेके आएगा इससे इंटीजर से, तो यहाँ वैल्यू लेके आएगा या प्रिंट कर देगा। तो अपने इस पूरे प्रोसेस को कैसे है ना एग्जीक्यूट करवाए। तो एग्जीक्यूट करवाने के लिए मेन मेथड लिखना होगा बॉटम पोजीशन पे। तो मेन मेथड बनाने के लिए ये तो यहाँ तक तो है ना पूरा एब्स्ट्रैक्ट डेटा टाइप हो गया यहाँ तक तो पूरा class का। तो ये है ना एक ब्लू प्रिंट की तरह बन गया, डिजाइन वाली फेज हो गई। तो ये यूजर डिफाइंड डेटा क्रिएट करने का पूरा पोर्शन है। तो इसमें सब कुछ इंक्लूडेड है, डेटा भी है और पूरा अपना ना मेथड भी है। तो अपन इस डिजाइन करने के बाद में object बनाने का काम रहेगा अपने पास। तो ये class का object है, ऊपर जो लिखा है ये पूरी class थी, कंप्लीट class हो गई। तो एब्स्ट्रैक्ट डेटा टाइप क्रिएट हो गया। तो इसका नाम लार्जेस्ट रख दिया। तो लार्जेस्ट को अपन, जैसे अपन इंटीजर फ्लोट कैरेक्टर यूज करता हूँ ना, वैसे ही लार्जेस्ट को यूज कर लो, एक वेरिएबल बना दो। जैसे मैं लिखता हूँ इंटीजर ए, तो व्हाट इज ए, तो ए इज़ द वेरिएबल. तो यहाँ पे लार्जेस्ट का object बन गया। object से फिर रीड, रीड को अपन ने कॉल कर लिया, object डॉट डिस्प्ले को कॉल कर लिया, डिस्प्ले से फिर यार लार्जेस्ट में, लार्ज में जाके या वैल्यू रिजल्ट प्रिंट कर देगा और देन अपने क्लोज कर देगा यहाँ पे आके। तो ये इस तरह से आपकी पूरी कोडिंग हो गई है। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो सब्सक्राइब करें और शेयर करें दोस्तों के बीच में। अच्छा है ना, अच्छा प्रोग्राम है ये। आज की class को अपन यहीं पे एंड करेंगे। Thank you.